भाग एक, अनुच्छेद एक से लेकर चार, संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। अनुच्छेद एक से लेकर चार में, भाग एक में जितनी भी जानकारी है, जितनी ज़रूरी जानकारी है, सारी की सारी मिलेगी इन डिटेल। हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित, आप देख रहे हैं एग्ज़ाम ओरिएंटेड। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं अनुच्छेद नंबर एक। तो अनुच्छेद पहला, इसके अंदर बोला गया है भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा, यूनियन। ठीक है, अब आपको ये जानना पड़ेगा कि यहाँ पर ये संघ दे रखा है और यूनियन, तो इसके तीन पार्ट्स हैं। हमें यूनियन ही क्यों बने, हम हम संघ ही क्यों बने? हम परिसंघ बन सकते थे, हम फेडरल बन सकते थे, कुछ भी बन सकते थे, यूनियन ही क्यों बने? तो सबसे पहले इनका अंतर जानना पड़ेगा कि फेडरल क्या है और कॉन्फेडरल क्या है, यूनियन क्या है। तो सिंपल सी परिभाषा के साथ आप समझना कि है क्या ये। कॉन्फेडरल मतलब परिसंघ। ये एक ऐसा देश होता है जो बहुत सारे देश मिलकर एक साथ एक देश का निर्माण करते हैं। वो देश हैं लेकिन बहुत छोटे-छोटे देश हैं, तो वो एक साथ काफ़ी सारे देश एक साथ मिल जाते हैं एक समझौता कर, समझौते के रूप में, और वो एक देश का निर्माण करते हैं। लेकिन उसमें एक कंडीशन होती है कि हर किसी के जो पावर्स हैं वो अपनी होंगी, कोई इन पर हुक्म नहीं चलाएगा। और एक जो देश होता है, किसी एक देश को केंद्र रूप बनाकर उसे थोड़ी-थोड़ी पावर अपनी वो दे देते हैं। और उनके पास उनका जो समझौता होता है वो ये होता है कि वो जब चाहेंगे अपना यहाँ से इस देश से हट सकते हैं। मतलब ये नहीं होगा कि एक बार जुड़ गए तो वो जो केंद्र में बैठा हुआ वही उसे हटाएगा, नहीं, वो जब चाहेंगे हट सकते हैं, जब चाहें ऐड हो सकते हैं, वो उनकी मर्जी है। उनके उन, वो किसी भी रूप में किसी भी चीज़ के लिए बाध्य नहीं है। ये होता परिसंघ। यहाँ पर याद रखना कि देश मिलकर देश बनाते हैं, ठीक है, एक देश। और अब आता है नीचे फेडरल संघ, संघ फेडरल, ठीक है, इंग्लिश में भी याद रखना क्योंकि क्वेश्चन जब पूछा जाता है तो उसमें इंग्लिश भी देखना है एक बार कि यूनियन ही है फेडरल है, क्योंकि अगर फेडरल आपने वो पूछ दिया कि भारत क्या है और वहाँ पर फेडरल और यूनियन है, तो यूनियन और संघ के दो ऑप्शन मिल जाते हैं तो आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि कौन सा है। तो एक बार बैक में जाकर इंग्लिश में देख लेना, लैंग्वेज चेंज कर कर कि यूनियन के वाला कौन सा ऑप्शन है। तो फेडरल, फेडरल एक ऐसा देश होता है जो कई सारे राज्यों से मिलकर बना हुआ होता है। मतलब बहुत सारे राज्य हैं, उन्होंने एक साथ मिले और उन्होंने उस देश का निर्माण किया और वो अपनी काफ़ी सारी पावर केंद्र को दे देते हैं। लेकिन इसमें भी एक समझौता होता है कि जब वो चाहें अपने उस देश को हटकर एक अलग अपना एक अलग देश बना सकते हैं। पर लेकिन इसमें एक ये एक बात याद रखना, छोटी सी बात, कि राज्य मिलकर देश बनाते हैं, ना कि देश मिलकर देश बनाते हैं, ठीक है। परिसंघ में देश थे छोटे-छोटे, उन्होंने एक बड़ा देश बनाया था मिलकर, और यहाँ पर राज्य हैं जिन्होंने मिलकर, काफ़ी सारे राज्यों ने मिलकर एक देश बनाया है। ये होता है फेडरल। अब एक होता है यूनियन, जो कि हम हैं।
अब हमने यूनियन ही क्यों चुना? हम फेडरल चुन सकते थे, कॉन्फेडरल चुन सकते थे। एक छोटी सी बात समझना, जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उस समय क्या था, हमारे यहाँ पर ब्रिटिश प्रांत थे और रजवाड़े थे, जिन्हें हम प्रिंसली कहते हैं, जो जो बहुत सारे जगह थी जहाँ पर प्रिंस रहते थे। प्रिंस का मतलब राजकुमार या राजा, जो उनके ब्रिटिश के अधीन काम करते थे, तो उन्हें प्रिंसली एरिया बोलते थे, या फिर आप रजवाड़े भी बोल सकते हैं। दूसरा कमिश्नरी क्षेत्र थे। ये तीन प्रकार के क्षेत्र थे वहाँ पर। अब वहाँ पर देसी रिया, रियासत भी थी जो पाँच सौ बावन भारत में आकर मिल गई थी। अब उसमें क्या था कि अगर ये फेडरल या कॉन्फेडरल बनाते तो वो जब चाहते वो जितनी भी थी वो दोबारा से टूट जाती। पर लेकिन संघ ही क्यों चुना गया यूनियन? उसका कारण ये था कि आप अपनी मर्जी से मिल सकते हैं, लेकिन अपनी मर्जी से अलग नहीं हो सकते। इसमें सर्वोपरि पावर केंद्र के पास है। आप एक बार मिल गए फिर आपके कोई अधिकार नहीं है। केंद्र जब चाहेगी आपको तोड़ सकती है, आपको मरोड़ सकती है, आपको कहीं भी फेंक दे सकती है, किसी और राज्य से मिला सकती है, आपका हिस्सा किसी और को दे सकती है, किसी और का हिस्सा आपको दे सकती है। आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, सारी पावर केंद्र के पास होगी, फिर आप इससे अलग नहीं हो सकते। इसीलिए यूनियन बनाया गया भारत को कि ताकि एक बार जब भारत में जो मिल जाए वो कभी अलग ना हो पाए। हम मिला सकते हैं पर अलग हमसे कोई हो नहीं सकता। ये थी यूनियन की पावर, इसलिए भारत ने यूनियन को चुना। मुझे लगता है कि आप, आपको समझ में आ गया होगा कि ये तीनों में क्या क्या अंतर है और हमने यूनियन क्यों चुना। चलिए आगे देखते हैं। अनुच्छेद, अनुच्छेद नहीं, अभी हमें इसे फेडरल को समझते हैं। फेडरल तो अभी छोटा सा एग्जाम्पल समझते हैं फेडरल का। अब फेडरल जो है वो कई राज्यों से मिलकर बना देश है, ठीक है। ये है अमेरिका। ये जितने भी राज्य हैं यहाँ पर, ये सारों के सारे जितने भी राज्य हैं इनका अलग झंडा है अपना, ठीक है, इनका अलग ही झंडा है हर किसी का। और सारों के सारों के पास अपने अलग पावर्स हैं। कोई किसी का इसमें ये नहीं है कि ये पावर इसके पास है तो मेरे पास नहीं है। छोटी मोटी हर पावर इसके पास है। केंद्र सर्वोपरि होता है इसमें, पर लेकिन ऐसा मतलब सर्वोपरि का मेरा मतलब ये है कि सबसे ऊंचे पद पर बैठा हुआ, जैसे अमेरिका के अंदर जो आज के समय में राष्ट्रपति वगैरह बनते हैं, पर लेकिन पावर्स जो होती हैं वो सब अपनी राज्यों के पास खुद होती हैं। अगर उन्हें लगता है कि मैं इस देश के साथ रहकर संतुष्ट नहीं हूँ तो वो जब चाहे अलग हो सकता है, उसके पास ये इतनी पावर होती है। तो ये है अमेरिका, ठीक है। अब देखते हैं हम यूनियन क्या है। यूनियन को भी समझ लेते हैं। यह है यूनियन। अब यूनियन में हम राज्यों का एक संघ, ये हैं हम। अब तक क्या था कि अब तक हम तो पूरे एक थे, पर लेकिन पूरब में भी एक बार आवाज़ उठी थी असम में अलग होने की, लेकिन उसे दबा दिया गया। और अभी काफ़ी समय से जम्मू कश्मीर के अंदर ये आवाज़ उठ रही थी कि हम अलग होंगे, अलग देश बनेंगे या कहीं और जुड़ जाएंगे जहाँ उनकी मर्जी होगी। पर लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि केंद्र के पास ये पावर है कि आप जा नहीं सकते।
आपको अगर यहाँ पर आप ऐड हैं, आप पहले से ही जम्मू कश्मीर हैं और पहले से ही भारत में हैं, तो आप जा नहीं सकते, आपको तोड़ मरोड़ सकते हैं केंद्र। लेकिन आपको पावर दी गई थी 370 और 35 ए, उसका आप दुरुपयोग कर रहे हो। तो केंद्र ने अभी बिल पास किया, आप आपने देखा होगा पहले राज्यसभा में, उसके बाद फिर लोकसभा में और फिर राष्ट्रपति के साइन लिए और हो गया काम। वहाँ पर ये समझ लीजिए, जो राज्य देश बनना चाह रहा था अलग, उस राज्य उस, उसको राज्य तक नहीं छोड़ा, वो केंद्र शासित प्रदेश बना दिया। इतनी ज़्यादा दुर्दशा हो चुकी है इस टाइम जम्मू कश्मीर की। दुर्दशा का मतलब है कि लोगों की जो सोच थी उसे कितना नीचे ला दिया एकदम कि आप राज्य भी नहीं रहे। मतलब आप एक बात याद रखिए कि जो हिटलर था उसने एक बात कही थी बहुत प्यारी सी, प्यारी तो नहीं थी खैर, थी तो बहुत ज़्यादा खतरनाक बात, पर लेकिन प्यारी इसलिए है क्योंकि जम्मू कश्मीर के लोग भी उसी तरह से कर रहे थे, तो इसलिए प्यारी है वो उनके लिए कि लोगों को इतना नचोड़ दो, इतना परेशान कर दो कि वो जीने को ही अपना सब कुछ समझे कि वो जी रहे हैं तो बस वाह, बस यही ज़िंदगी है मेरी, जी रहे हैं हम, बहुत बढ़िया। तो बस वही इनके साथ कर दिया कि यूनियन टेरिटरी कर दिया। तो अब वो ये बोल रहे हैं कि कम से कम इसे राज्य तो बना दीजिए। तो इतना बुरी दुर्दशा हो चुकी है जम्मू कश्मीर की कि वो राज्य तक नहीं रहा, यूनियन टेरिटरी बन गया। और कुछ समय पहले तक इसका झंडा अलग था, संविधान अलग था, लेकिन आज ये पूरा का पूरा भारत में मिल चुका है, अलग बिल्कुल नहीं है। तो अब ये पावर होती है संघ की, यूनियन की, कि अलग नहीं हो सकते हैं आप, कुछ भी कितना भी दम लगा लीजिए। तो मुझे लगता है अनुच्छेद एक आप समझ गए होंगे कि अनुच्छेद एक के अंदर है क्या, क्या बोला गया है। मुझे लगता है आज तक आपने इतना डिटेल में नहीं पढ़ा होगा। चलिए और एक दो बात जान लेते हैं इसकी। इसका अब तक एक नंबर एक था, नंबर दो को समझते हैं। अनुच्छेद एक ही चल रहा है अभी। राज्य और उनके राज्य क्षेत्र वे वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट हैं। ठीक है, विनिर्दिष्ट का मतलब है कि अनुसूची आपने देखी होगी कि अनुसूचियां कितनी हैं, बारह अनुसूचियां हैं। तो पहली अनुसूची के अंदर जो राज्यों के नाम दिए हुए हैं वही राज्य होंगे, अनुच्छेद एक में बोला गया वही राज्य हमारे होंगे जो अनुसूची एक के अंदर लिखे हुए हैं। तो आज के समय पे 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो वही हैं। दूसरे दूसरा बोला गया भारत के राज्य क्षेत्र में पहला राज्यों के राज्य क्षेत्र, राज्य क्षेत्र का मतलब होता है हमारे जितने भी स्टेट हैं। दूसरा होता है पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट संघ राज्य क्षेत्र का मतलब है यूनियन टेरिटरी। और तीसरा है अन्य क्षेत्र, अन्य ऐसे अन्य क्षेत्र जो अर्जित किए जाएं। अर्जित का मतलब है जो अर्जित किए गए हैं, अर्जित का मतलब है जो जीते गए हैं। अगर जैसे कि अभी बलूचिस्तान में ये चल रहा है आज़ाद होने का, तो हम जाएं वहाँ पर और उन्हें आज़ाद आज़ाद करा के अपने देश में ऐड कर लें, तो वो हमारा अर्जित हो जाएगा। आप ये लगा लीजिए जब संविधान बना तो इतना बढ़िया खेल खेला गया कि अर्जित क्षेत्र आज तक जीरो है, एक भी नहीं है, पर लेकिन ऑप्शन दे दिया गया कि अगर आप अर्जित करना चाहते हो तो कर लो भाई, आपके पास ऑप्शन है।
संविधान बनाने वाले पहले से समझदार थे, उन्हें पता था कि आगे क्या क्या परिस्थिति हो सकती है क्या क्या चीज़ हो सकती है। तो उन्हें पावर दे दी गई पहले ही कि आप अगर लेना चाहते हैं किसी देश की छोटे से राज्य को अर्जित करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आपके पास ये अधिकार है। तो मुझे लगता है आप अनुच्छेद एक को समझ गए होंगे अब कि अनुच्छेद है क्या। चलिए देखते हैं आगे। आ, आगे है अनुच्छेद दो। दूसरा ये कहता है कि संसद विधि द्वारा ऐसे निबंधों और शर्तों पर जो वह ठीक समझे, संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उसकी स्थापना राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से कर सकेगी। इसका दूसरे अनुच्छेद में यह है कि जैसे कि कोई दूसरा राज्य है, कोई दूसरे देश में राज्य है, कोई दूसरा देश है, कुछ भी है, वो अगर आपसे मिलना चाहता है तो आप उसे जब चाहो मिला सकते हो। और राज्य के अंदर ही अगर राज्य है कोई, उसे अगर आप तोड़ना चाहो तो आप तोड़ सकते हो, आपके पास ये अधिकार है। ठीक है, तो इसके अंदर ये बोला गया है। तो अब आपको एक छोटी सी चीज़ समझनी पड़ेगी इसमें कि ऐसा एक दो बार हुआ भी है, क्योंकि एग्जाम्पल होने बहुत ज़रूरी हैं। तो एग्जाम्पल भी हैं पूरे, समझिए। अब क्या हुआ, छोटी सी बात कि अनुच्छेद अनुच्छेद सॉरी नंबर एक, पैंतीसवां संविधान संशोधन हुआ जो कि 1974 में हुआ। क्या हुआ कि जो चीन था उसने तिब्बत पर उन्नीस सौ उनसठ में कब्जा कर लिया और उन्हें इतना प्रताड़ित किया कि सिक्किम वाले देखकर डर गए कि क्योंकि तिब्बत के नीचे सिक्किम था, उन्हें लगा कि अब तिब्बत पर कब्जा कर लिया है तो हम पर भी ये कब्जा कर लेंगे और हमारा तो थोड़े से लोग हैं, बिल्कुल ही तितर बितर कर देंगे, बहुत मारकाट हो जाएगी। तो उन्होंने उन्होंने देखा कि हमें बचाने वाला सिर्फ एक ही देश है, वो है भारत। तो अब वो सीधा भागे भागे पहुँचे कि भाई हमें ऐड कर लो अपने देश में, हमारी जान बचाओ। तो सीधे आए उन्होंने, आए एकदम, और वो आते ही बोले भाई हमें ऐड कर लो आप। तो उन्होंने सीधी सी बात कही कि देखो भाई सुनो मेरी बात, आपको ऐड कर लिया जाएगा पर लेकिन आपको यहाँ पर समझौता करना पड़ेगा। तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल, जो आप कहेंगे वो समझौता हम करेंगे, लेकिन आप हमें विश्वास दिलाइए कि आप हमारे लोगों को इधर उधर नहीं फेंकेंगे कि पता चला एक व्यक्ति को आपने तमिलनाडु भेज दिया, कुछ व्यक्ति को आपने कर्नाटक, कुछ व्यक्ति को जम्मू कश्मीर, ऐसे नहीं करेंगे, सारे के सारे हम यहीं पर रहेंगे, आप हमारे साथ कोई भेदभाव नहीं करोगे। तो इसलिए पैंतीस बार संविधान संशोधन किया गया, उसे सहराज्य बनाया गया कि आप एक साल आराम से यहाँ पर हमारे देश के साथ मिलकर रहिए, उन्हें देखिए कि अगर आपको लगता है कि आप कंफर्टेबल नहीं है तो आप अलग हो सकते हैं। अब एक साल तक रहे, उसके बाद सिक्किम बोला कि भाई हमें मंजूर है, हम आपके देश से ही मिलकर रहेंगे और आप हमारी रक्षा कीजिए। तो छत्तीसवां संशोधन किया गया जो पैंतीस रुपये को खारिज करता है। पैंतीसवां संशोधन को, जो पैंतीसवां संविधान संशोधन था उसे उसने खारिज कर दिया छत्तीसवें संविधान संशोधन ने, जो उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ। और एक नया संविधान एक नया संशोधन किया और उसके अंतर्गत उसे पूर्ण राज्य का दर्जा दर्जा दे दिया गया। तो इस तरह से मैंने कहा ना, अनुच्छेद को आपको इन डिटेल समझना पड़ेगा और दिल से समझना पड़ेगा, तभी आप समझ पाओगे। तो आपको समझना ये है कि और इसके अंदर एक बात है ना कि राष्ट्रपति की पूर्वानुमति, सिंपल सी बात है, पूर्वानुमति का मतलब होता है एक सिंपल सी बात, फ़ोन मिलाना है प्रधानमंत्री को, जी भी ऐसा है हम ये करने जा रहे हैं। राष्ट्रपति के पास कोई भी अधिकार नहीं है कि वो ये कह सके कि आप उसके पास क्यों जा रहे हैं, क्या आपने परमिशन ली, ये वो कुछ नहीं, वो सीधा हाँ बोलेंगे। अगर उन्होंने ना करा तो संविधान के अंदर महाभियोग की प्रक्रिया दे रखी है, प्रधानमंत्री के पास पूरा अधिकार है, वो जब चाहे महाभियोग लगाकर राष्ट्रपति को हटा सकते हैं। संविधान के सिंपल सी बात है, प्यार से लतिया देना महाभियोग कहलाता है। तो आप ये बात याद रखना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है ये। राष्ट्रपति की कोई पूर्वानुमति कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ एक कॉल चाहिए, सिर्फ बता देना है कि ये करने जा रहे हैं, बात ख़त्म, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। राष्ट्रपति की ऐसी कोई पावर नहीं है भारत के अंदर। तो ये दो अनुच्छेद थे, दो पावर्स थी और अनुच्छेद दो आप मुझे लगता है अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अब देखते हैं अनुच्छेद तीन। अनुच्छेद तीन, नए राज्यों का निर्माण। ठीक है, आप नए राज्यों का निर्माण कर सकते हैं। नए राज्यों का निर्माण का क्या मतलब है, कैसे करेंगे नए राज्यों का निर्माण? आप ऐसे कर सकते हैं, आपको याद होगा कि मध्य प्रदेश से हटाकर छत्तीसगढ़ बनाया गया था, नए राज्य का निर्माण था, एक राज्य को तोड़कर दूसरा राज्य बना दिया गया था। ऐसे ही बिहार से झारखंड बनाया गया था, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड, और आपका अगर आप नीचे जाओगे तो आपको आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था तेलंगाना। तो बस वही है। दूसरा, किसी राज्य के क्षेत्र में विस्तार। विस्तार का मतलब होता है कि किसी राज्य में किसी दूसरे राज्य का कोई क्षेत्र मिला देना, उसे विस्तार बोलते हैं। किसी राज्य किसी राज्य के क्षेत्र को घटाना, किसी राज्य के क्षेत्र को घटाना का मतलब वही है किसी राज्य को तोड़ देना, किसी राज्य का एक राज्य दूसरे राज्य को दे देना, तो एक राज्य का तो बढ़ गया, दूसरे का घट गया, तो उसको क्षेत्र को घटा देना। किसी राज्य की सीमाओं को बदल देना। राज्य की सीमाओं को कैसे बदला जा सकता है, बताइए मुझे। राज्य की सीमाओं को बदला ऐसे भी जा सकता है कि उसके दो तीन अगर आप राज्य ले लें तो जो सीमा पहले उससे नहीं लग रही थी अब उससे लग जाएगी, तो सीमा बदल गई नहीं बदल गई। तो इस तरह से बोला जाता है किसी राज्य की सीमा को बदल देना। ऐसे कुछ राज्य दे देना कि जो दूसरा राज्य किसी दूसरे राज्य से लग रहा है, पर लेकिन जो पहले वाला राज्य है वो उससे नहीं लग रहा था, तो जो राज्य दे दिए गए वो राज्य दूसरे राज्य से लग रहे थे, तो वो उसमें उसकी सीमा बदल दी जाती है। नंबर पाँच, किसी राज्य के नाम में परिवर्तन। अब नाम परिवर्तन का क्या मतलब है? किसी भी राज्य का हम नाम बदल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कुछ भी नाम हो किसी का पहले और उसका बाद में अब नाम कुछ और कर दिया जाए, जैसे पहले उसका नाम उड़ीसा था, अब उड़ीसा है, हाँ, तो ऐसे करके नाम चेंज किए जा सकते हैं। तो अनुच्छेद तीन के अंदर ये बोला गया है।
अब कुछ और जानते हैं अनुच्छेद तीन में। अनुच्छेद तीन है कि राज्यों के नाम, सीमा और क्षेत्र बदलने की प्रक्रिया। जानते हैं, सबसे पहले तो यह जान लेना होगा कि किसी नए राज्य के निर्माण या वर्तमान राज्यों की सीमा में बदलाव के लिए संसद में विधेयक बिल तभी पेश किया जाएगा जब राष्ट्रपति इसके लिए सिफारिश करे। सिफारिश का मतलब सिंपल सा है कि प्रधानमंत्री जी बोलेंगे फ़ोन करके और वो कहेंगे कि हाँ कर लीजिए, बस। मैंने बताया ना, यही उनका काम है और यही इनकी पावर है। तो बस यही होगा, अगर कोई नए राज्य का निर्माण करना है या किसी सीमा को बदलाव करना है, कुछ भी अगर विधेयक लाना है तो कुछ चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। राष्ट्रपति को सिर्फ एक फ़ोन मिलाना है और उनका काम सिर्फ इतना है कि हाँ ओके ओके बोलना उनका काम है और कुछ नहीं है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्या है। अगला है जिन राज्यों का नाम, सीमा, क्षेत्र बदला जाना है उस राज्य का विधानमंडल इस सम, इस विषय में एक प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजेगा। इस प्रस्ताव पर राष्ट्रपति का अनुमोदन प्राप्त करना अनिवार्य है। ठीक है, राष्ट्रपति का अनुमोदन प्राप्त करना अनिवार्य है। अनुमोदन के उपरांत केंद्र सरकार उस प्रस्ताव को पुनः संबंधित राज्य या राज्यों के विधानमंडल को अपना विचार रखने एवं एक निश्चित समय के अंदर उस संसद में प्रस्तुत करने के लिए कहेगी। यहाँ पर यहाँ पर मैं एक बात आपको बता देना चाहता हूँ कि राज्य विधानमंडल को विधेयक भेजने का प्रावधान दर, दरअसल मूल संविधान में नहीं था, बल्कि इस प्रक्रिया को पांचवें संविधान संशोधन अधिनियम 1955 द्वारा संविधान में जोड़ा गया। याद रखना। और अब आपको मैं समझाता हूँ, ये तो था आपका रिटर्न में कि क्या है, ठीक है, थ्योरी। अब आप समझिए कि रियल में है क्या ये मामला। रियल में क्या है कि अब जैसे कि आप समझिए कोई राज्य है, वो राज्य कहता है कि भाई हमें अपना अलग एक राज्य चाहिए, तो वो सीधा केंद्र के पास भेजेगा। और केंद्र जो है, अनुमोदन का सिंपल सा मतलब है कि राष्ट्रपति को बताना होगा, राष्ट्रपति की हमें ऐसा ये, ये आया है और ऐसे ऐसा करना है, राष्ट्रपति कहेगा ठीक है कर दीजिए, बस इतनी ही राष्ट्रपति के पास पावर है। और आगे संसद अपना काम करना स्टार्ट कर देगी। दूसरा, इसमें जो है पावर्स अभी भी सर, राज्य के पास नहीं है, सारी पावर केंद्र के पास है। राज्य ने भेजा है, लेकिन संसद चाहे तो उसमें बदलाव कर सकती है। बदलाव जैसे कि अगर वो चाहता है, वो कह रहा है कि हमारे इस राज्य को भी दीजिए, तो वो ये कहे कि नहीं आप इस राज्य को छोड़ दीजिए, बाकी सारे राज्य आप ले लीजिए। राज्य और राज्य कह रहा हूँ मतलब आप स्टेट, जिले वगैरह जो भी होता है वो आप इसमें चेंज कर लीजिए। तो इस तरह से संसद कुछ भी कर सकती है। दूसरा, उसने कहा है कि आप इसका नाम ये रखिए, तो संसद ये कह सकती है कि नहीं हम इसका नाम ये नहीं ये रखेंगे, कुछ और रखेंगे। तो संसद संसद के पास पूर्ण अधिकार है, वो चाहे तो जो उन्होंने चीज़ें लिख कर दी हैं वो एक भी बात ना माने, सारा का सारा अपना एक नया ही चीज़ बना दे कि आप हम ये करेंगे। तो संसद को पूरा अधिकार मिला हुआ है। मुझे लगता है आप समझ गए होंगे इसमें।
अब आगे देखते हैं। आगे ये है कि राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित समय सीमा को ध्यान में रखते हुए विधानमंडल द्वारा विधेयक को वापस संसद के पास भेजा जाता है। वैसे राष्ट्रपति अगर चाहे तो वह इस इस समय सीमा को बढ़ा भी सकता है। मतलब एक सिंपल सा है कि सब कुछ होगा संसद के कहने पर होगा, राष्ट्रपति समय सीमा बढ़ाएगा, कुछ भी होगा तो वो संसद के कहने पे बढ़ाएगा, अपने अकॉर्डिंग उसके पास पावर नहीं है कि वो सीमा, समय सीमा को बढ़ा सके। क्योंकि एक सिंपल सा मामला है कि 368 में नहीं है ये, ठीक है, जो आपको अनुच्छेद चार में मिलेगा अभी, बाकी आप थोड़ा बहुत छोटा मोटा यहाँ समझ लीजिए, ठीक है, कि अनुच्छेद 368 में नहीं है ये पावर। 368 में पावर होती है जो थोड़ी बहुत राष्ट्रपति को मिलती है, उससे बाहर का अगर कोई विधेयक है तो उसमें राष्ट्रपति कुछ नहीं कर सकता, सिर्फ पूर्वानुमति वाला खेल है, पूर्वानुमति लो और बात खत्म। अब अगला है, यदि विधानमंडल द्वारा निर्धारित समय के भीतर विधेयक संसद के पास नहीं भेजा जाता है तब राष्ट्रपति विधेयक को संसद में प्रस्तुत कर सकता है। तो उसका भी मैंने आपको बताया कि सब संसद का है, संसद बोलेगा कि हाँ ठीक है आप यहाँ पर पेश कर दीजिए राष्ट्रपति से, तो वो आएँगे और वो पेश कर देंगे, बस। आगे है, वैसे संसद विधानमंडल द्वारा भेजे गए विधेयक को मानने के लिए बाध्य नहीं है, मैंने आपको बोला था पहले ही। यदि संसद चाहे तो साधारण बहुमत द्वारा राज्य के विधानमंडल की राय के विरुद्ध भी जा सकती है, ये भी मैंने आपको बोल दिया है। और अन्य नाम का निर्धारण या राज्य के क्षेत्र को घटा बढ़ा सकती है, ये भी मैंने आपको बता दिया कि हाँ ये इसकी पावर्स है। अब एक हुआ था बेरूबारी यूनियन केस। अब इसे हम समझते हैं, थोड़ा समझते हैं, ज़्यादा नहीं समझेंगे, थोड़ा थोड़ा कि आपको पता चल जाए कि चीज़ थी क्या। क्या हुआ था कि बेरूबारी केस में कि ये पश्चिम बंगाल के अंदर था। जब देश आज़ाद हुआ तो रेड क्लिफ साहब जी आए, तो उन्हें बोला गया कि आप एक काम कर दीजिए कि भारत का बंटवारा कर दीजिए। तो उस टाइम ये पूरा एरिया, ये पूरा एरिया, ये सभी का सभी टोटल का टोटल पूरा भारत था। तो अब इन्होंने क्या करा, जितने भी पुलिस स्टेशन थे उस पर रखा पेन और घुमा दिया, सारे के सारे पुलिस स्टेशन जोड़ दिए। इतना आदमी को ये नहीं पता, कभी भारत नहीं आया, उसने कभी भारत नहीं देखा, संस्कृति नहीं जानता कि कहाँ क्या चीज़ चलती है, पहनावा नहीं जानता, बस उसने ये देखा कि यहाँ पर ये सब करना है, पुलिस स्टेशन पकड़े और बाँध दिया, बोले ये पाकिस्तान है और ये भारत है। बोले जी एक काम करो, इधर का भी, इधर भी मुसलमान रहते हैं तो इधर का भी चेंज करो, अच्छा इधर का भी करना है तो पुलिस स्टेशन पर रखा, फिर घुमा दिया पेन, ये ऐसे घुमा दिया पेन और बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि यहीं पर पश्चिम बंगाल में एक जगह थी बेरूबारी, ठीक है, नाम की, तो वहाँ पर क्या थे, 90 से 95% मुसलमान थे। और ऐसे ही पश्चिम ये जो बंगाल है यहाँ पर बांग्लादेश, तो इसमें भी था लगभग लगभग 80-90% हिंदू थे एक दो जगह पे। तो अब बात ये आई तो इन्होंने कहा कि हमें यहाँ जाना है, इन्होंने कहा यहाँ जाना है।
तो अब उस टाइम जो प्रधानमंत्री थे वो जवाहरलाल नेहरू थे। तो उन्होंने कहा कि भाई संविधान के अंदर तो बोला गया है कि हम किसी भी राज्य को जोड़ सकते हैं, किसी भी राज्य को किसी को दे सकते हैं, वगैरह वगैरह। तो उन्होंने कहा ठीक है, हम ये वाला जो एरिया है ये बांग्लादेश देश को दे देंगे और वहाँ से जो एरिया वो हम ले लेंगे। तो सीधा सुप्रीम कोर्ट आके बोला जी सुनिए जवाहरलाल नेहरू जी, आपको पावर दी गई है कि आप देश के अंदर जितना काट छीट करना चाहते हो आप कर लीजिए, किसी राज्य को दूसरा बनाना चाहते हो, आप चाहते हो कि असम का कुछ एरिया गुजरात को दे दो तो दे दो, आपकी मर्जी है वो, लेकिन आप किसी देश का एरिया किसी बाहर देश को नहीं दे सकते, ये अधिकार संविधान के अंदर नहीं है। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो आपको संविधान के अंदर संशोधन करना पड़ेगा। तो अब जवाहरलाल नेहरू जी बोला ठीक है संशोधन कर देते हैं। अब संशोधन जब करने पहुँचे इतना विरोध हो गया, इतना विरोध हो गया कि ये हो ही नहीं पाया काम विरोध के चक्कर में। ये लगा लीजिए उन्नीस सौ छप्पन से चल रहा था ये, और आज जब जवाहरलाल नेहरू जी, आज तो नहीं मतलब अभी जब कभी कुछ समय पहले ही, कई साल हो गए, तो जब मोदी जी आए उन्होंने सीधा वहाँ शेख हसीना जी जाकर बांग्लादेश में जाकर बात की और समझौता पारित किया और यहाँ पर संविधान संशोधन किया। और आप ये लगा लीजिए थोड़ा सा भी विरोध नहीं हुआ, काम ऐसे ही निपट गया। बात तो वही ना, काम तो वो भी वही कर रहे थे और ये भी यही कर रहे थे, पर लेकिन वही है ना कि अब मोदी जी के यहाँ पर बहुत लोग बैठे हुए हैं, मतलब एक कुछ होते हैं जो उनकी काम को सराहना करते हैं, कुछ लोग होते हैं जो अंध लगे पड़े हैं कि बस अगर मोदी जी ने यहाँ पर गोली मारी है तो अच्छा किया है या काम अच्छा है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, एक पार्टी का चेहरा हमें नहीं बनना चाहिए। जो सही काम कर रहा है वो सही, जो गलत कर रहा है वो गलत। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, अंदर नहीं घुसेंगे। अब सुनिए, अब रेड क्लिफ जी ने ये वाला काम कर दिया, अब मोदी जी ने आकर वो अपना सेट कर दिया मामला। तो ये भी बेरुबारी यूनियन केस था, जो आप मुझे लगता अच्छी तरह समझ गए होंगे कि ये केस क्या था। कभी कभी पूछ लेता है कि बेरुबारी केस था क्या। अब देखते हैं अनुच्छेद चार, अब इसके अंदर है क्या। अनुच्छेद चार, अनुच्छेद दो या अनुच्छेद तीन में निर्दिष्ट किसी विधि में पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन के लिए ऐसे उपबंध अंतर्विष्ट होंगे जो उस विधि के उपबंधों को प्रभावी करने के लिए आवश्यक हों, तथा ऐसे अनुपूरक, अनुषंगिक और प्रमाणिक उपबंध भी जिसके अंतर्गत ऐसी विधि से प्रभावित राज्य या राज्यों के संसद में और विधानमंडल या विधानमंडल में प्रतिनिधित्व के बारे में उपबंध है, अंतर्विष्ट हो सकेंगे जिन्हें संसद अवश्य समझे। सिंपल सा क्या है कि अब आप अनुच्छेद दो अनुच्छेद तीन में कहा गया है कि अगर आपको कोई राज्य बनाना है, बाहर से किसी राज्य को अर्जित करना है या अपने देश में किसी को तोड़ना है, कोई नया किसी को कुछ देना है, और दो या तीन में ही बोला गया टूट फूट सब कुछ। अब देखो सिंपल सा मामला है, अगर आप किसी राज्य को बाहर से अर्जित करोगे समझ रहे हो? किसी राज्य को बाहर से अगर उसे अर्जित करोगे तो अनुच्छेद एक में आप उसका नाम तो लिखोगे ना, लिखोगे नहीं लिखोगे अनुच्छेद एक में? उस चीज़ को लिखना पड़ेगा आपको कि अनुच्छेद एक में कि इस राज्य को अर्जित किया है तो इस राज्य का नाम ये है, क्योंकि अनुसूची एक में लिखा हुआ है ना कि कितने राज्य और उनके नाम सब उसके अंदर तो चेंज होगा। ऐसे अनुसूची चार है, अनुसूची चार के अंदर बोला गया है कि राज्यों की सभी सीटों के बारे में कि कहाँ कहाँ किस किस राज्य में कितनी सीटें होंगी, सभी बंटवारे के बारे में बोला गया है। अगर किसी जगह को आप अर्जित करोगे तो उसमें भी तो आप राज्यसभा की कुछ सीटें डालोगे नहीं डालोगे, एक सीट दो सीट, तो अनुसूची चार में आपको परिवर्तन करना पड़ेगा नहीं पड़ना पड़ेगा। दूसरा, अगर आप अपने ही राज्य, अपने ही देश के किसी राज्य को तोड़कर दूसरा राज्य बनाओगे तो अनुसूची में आप डालोगे नहीं डालोगे पहली में कि हाँ इस राज्य को बनाया है नया, तो नया राज्य उसमें लिखना पड़ेगा ना, तो अनुसूची एक में परिवर्तन करना पड़ेगा। ऐसे ही अनुसूची चार में राज्यसभा में भी परिवर्तन करना पड़ेगा कि हाँ इस राज्य से इतनी सीट हो गई अब इसकी कम हो गई और एक नया राज्य बनका तो इसमें ये सीट हो गई, तो परिवर्तन होगा नहीं, नहीं होगा। बस वही इसके अंदर बोला गया है कि ऐसे ऐसे आपको करना पड़ेगा। और दूसरा है पूर्व प्रकार की कोई विधि अनुच्छेद 368 के प्रयोजनों के लिए इस संविधान का संशोधन नहीं समझी जाएगी। मतलब इसमें जो भी संविधान संशोधन होंगे वो 368 के अनुसार नहीं होंगे, बिल्कुल साधारण बहुमत होगा, सिंपल सा मतलब 50%। अब 50% बहुमत होता कितना है आप खुद सोचिए। अपने यहाँ पर जो रियल में देखा जाए तो पाँच सौ बावन सीटें हैं, लेकिन जो हमारे विधायक आते हैं, विधायक नहीं सॉरी सांसद आते हैं, सांसद, तो वो आते हैं 545 पर, याद होगा आपको। अब 545 का आप आधा करेंगे तो लगभग लगभग दो सौ बहत्तर ऐसे बचेगा, ठीक है। लेकिन अब इतने तो है नहीं, रियल में कितने आएंगे फिर दो सौ तिहत्तर, मालूम है ना, दो सौ तिहत्तर। और दो सौ तिहत्तर ही आपको चाहिए, इतने ही आपको चाहिए जब आपको सरकार बनानी है तो अपनी। अब दो सौ तिहत्तर तो हर हर सरकार के पास होंगे, सरकार बनेगी नहीं इतने होने के बाद भी। तो साधारण बहुमत का मतलब है आप जब चाहें ये परिवर्तन कर सकते हैं, 368 के अंदर नहीं है। और आपको कोई खास परमिशन की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको पहले बता देना होगा राष्ट्रपति जी से कि हम ये करने जा रहे हैं, बात ख़त्म। आपको कोई परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है राष्ट्रपति जी से। 368 में परमिशन लेने की ज़रूरत पड़ती है अगर 368 के अनुसार आपको संशोधन करना है। तो मुझे लगता है कि आपको चारों के चारों अनुच्छेद पहला पूरा क्लियर हो गया होगा कि क्या है, कैसे है, क्या हुआ, क्या क्या चीज़ इसके अंदर है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो इन डिटेल देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.